वैस्ट जब भी कोई या कोई भी आता है हमारे पास तो पूंपलेगल लेकर आता है तो हमारे पास उसका कंु रिख स्लूशन होता है उसका सब्सुरी आतों को यह हो लेकर ईक्रिभ कोई है हम सामने वाले को अगर हमारी सला गलत भी है तब भी दे देते हैं कि उसका आउटकम कुछ भी हो करको मरा तो वह मरा समय को दे पढ़ता है कि अब यह कहना चाहरे है कि हम गलत सला भी दे देते हैं ज़्यादा सोचते नहीं उसके बारे में जो भी मन में आता है उसको बोल देतें कि किसी का मालों और यहार ऑड़ जा रहा है अध्या आप और एक्जामपल, आप दोनों कहीं पर जॉब करते हैं, आप और वो इंसान जो आप से सला मांग रहा है, और उसने आ करके कहा कि मेरे को ये प्रॉब्लम आ रही है, मैं जॉब छोड़ दूं क्या, तो आप उसको कहोगे आँ छोड़ देना, क्या फर्क बढ़ता है, लेक उसको हम कुछ भी बोलके अपना पीछे छुड़ाएंगे, ताकि वो पन्दा हमारा सर ना खाए, और हम खुद की जब बारी आएगी, तो हम बहुत ही बारीकी से सोचेंगे, कि ये करने के क्या प्लस माइनस हैं, और नहीं करने के क्या प्लस माइनस हैं, तो यहाँ पर दो आ रहे हैं, एक है जब हम किसी और को सला देते हैं, तो हम ज़्यादा सोच समझ करके नहीं देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं, सामने वाला भाड़ में जाए, आपको क्या फर्क पड़ता है, that is one, second, कि जब आप खुद अपने आपको कोई सला देते हैं, तो उसमें emotions बीच आप एक्जामपल जॉब छोड़ देगा, तो एक्चुल में आपको नहीं पता कि अगले महीने आप अपने बच्चों के स्कूल की फीज कैसे दोगे, या credit cards के बिल इतने बढ़ चुके हैं, वो कैसे दोगे, तो हो कोई हवा में नहीं है डर, किसी भूत प्रेट से आपने ह डर रहे हो, real problem है जिससे डर रहे हो, तो करना क्या चाहिए, चाहे किसी और को सला दो, चाहे खुद अपने आपको सला दो, अराम से ठंडे दिमाग से बैठ करके, एक problem का solution निकालना चाहिए, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि उसको गलत सला दो, और खुद को सही सला दो, नहीं हमेशा सही सला दो, अगर कोई भी आगर कि आपसे कोई बात कर रहा है या कर रही है और वो decision बहुत बड़ा है, चोटा मोटा है तो फर्क नहीं पड़ता, बट अगर वो decision बहुत बड़ा है, तो अराम से बैठो, समझो, कि उसकी क्या problem है, उसके mind में क्या आ रहा है, उसको स perspective से चीजों को समझने की कोशिश कर रहे हैं, जो हो सकता है आज से पहले पूरी दुनिया में इस तरीके से इस problem को किसी ने नहीं देखा होगा, आप जाकर कि किसी और से पूछ होगे, कोई और है, यहाँ बैठा हो है, वो क्या कहेगा, अच्छा यह होता है, तो ठीक है, इस आपको बढ़ा अच्छा लगया कि हाँ, मेरे को मेरी problem का solution मिल गया, बहुत ही बेकार solution नहीं है, इसमें बहुत सारे factors को हमने consider नहीं किया, उसको ignore कर दिया, जैसे एक बहुत बढ़ा factor यह है कि क्या जो emotions है, वो बुरे है क्या, बिल्कुली baseless हैं क्या, क्या उसके पीछे psychological fears हैं, देखो एक होता है actual fear, एक होता है psychological fear, तो अगर किसी और को सला दे रहे हो, तो वहाँ पर भी समझो और breakdown करो चीज़ों को, अब आप कहो कि उसमें मेरा क्या फाइदा है, अरे आपका ये फाइदा है, अगर आज आप उसको अच्छे से guide कर रहे हो, तो कल खुद को भी अच्छे से guide कर पाऊगे, मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम दो extremes में operate कर रहे हैं, जब कोई और हमारे पास सला लेने आता है, तो बहुत ही घटिया level की सला हम फटाफट से दे देते हैं उसको, बिना detail में समझे कि उसकी life की actual में problem क्या है, कि वो किस standpoint से क्या पूछ रहा है, या प चाहे कोई और हो, चाहे आप खुद हो, हमेशा हर पहलू को देख करके, सोच समझ करके, फिर decision लेना चाहिए, मतलब उसमें practicality का भी role है, emotions का भी role है, desire का भी role है, fear का भी role है, risk analysis भी है, very important, क्योंकि जब भी कोई बड़ा decision होता है, तो साथ में बड़ा risk होता है, अगर कोई risk नहीं है, तो चोटा decision है, तो वो कर लो, चाहे खुद हो, चाहे किसी और की बारी हो, बट अगर कोई बड़ा decision है, तो बड़े level पर सोचना पड़ेगा, अब सवाल उठता है, ऐसे सोचते कैसे हैं, अपनी thinking को ऐसा कैसे बनाए, कि अगर कोई problem है, तो हम उसकी हर side को देख प आले, तो ऐसा कैसे होता है, ऐसा होता है questions पूछने से, answer देने से नहीं, आपने कभी note किया होगा, अगर मैंसे कोई कुछ पूछता है, या पूछती है, तो मैं पलट करके उनसे questions पूछता हूँ, पहले मैं समझता हूँ problem को, फिर कुछ बोलता हूँ, और शुरू-शुरू को लेने के क्या plus हैं, क्या minus हैं, उसके साथ में बैठो, उस इंसान के लिए वो decision बहुत important है, दो minute में मत बोलो उसको कुछ भी करने के लिए, हो सकता हूँ, उसकी पूरी life खराब हो जाए, और फिर दिरे क्या होगा, अगर आप इस तरीके से काम करने लग गए, यानि लिख करके अपने mind को clear करने लग गए, तो धीरे धीरे आपकी mind में ही plus minus एक दम से आ जाएंगे, practice की बात है, इस तरह की हमारी practice नहीं है, हम लोग क्या गलती करते हैं, कि अगर कोई हमारे पास में आता है सला लेने के लिए, तो फटा-फट से सला दे देते हैं, चाए उसका हमको क मेरे mind में business idea आ रहा है, बहुत बढ़ी है, आपको घया पता business के बारे में है, क्यों बोल रहे हो, क्यों जवाब दे रहे हो, उसको बोलो भाई एक कामगर, मेरे contact में यह है, या तेरे contact में यह है, इनको business के बारे में पता है, चल हम तोनों मिल करको उनके पास चलते हैं, अब पहले हम इस business plan को जो तेरे mind में है लिख करके इसके plus minus निकालते है अपने standpoint से, फिर उनके standpoint से समझेंगे, फिर decision लेंगे कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए, करना चाहिए तो कितना पैसा लगाना चाहिए, तू कह रहे हैं कि इसमें 20 लाक रुपे लगेगा, क्या कोई ऐसा त कुछ करके उसका कुछ बुरा कर रहे हो, गलत सला ये भी होती है कि बिना एक problem को समझे, आप किसी को सला दे रहे हो, मैं आपको practical example देता हूँ, कोई आपकी family में या आपके friend circle में बिमार है, उसका मानो पेट खराब हो गया है, या खासी जुकाम है, कुछ भी है, आप जाओ एक इनसान को गलत सला देती, आपकी नियत गलत नहीं है, लेकिन आपकी ये जो सला है, ये बेवकूफी भरी है, और जब हम दूसरों के साथ ऐसे करते हैं, तो एक stage ऐसी आजाती है कि हम खुद के साथ भी यही करने लग जाते हैं, ताइम खराब चल रहा है, किसका नहीं च प्रब्लम चल रही है, एक कि बाद ही का रही है, किसके नहीं आ रही है बता दो, आज के time में, तो जब ऐसी दो चार चीज़े हो जाती है, किसी की life में, तो हम उल्टी सीधी सला उसको देने लग जाते हैं, कुछ तो हुआ है, या तो किसी की नजर लगी है, या कहीं किसी न पैक दिया, हाँ, एक बर हुआ तो मेरा पैर भी पढ़ गया था, बस यही चक्कर है, चल तु एक काम कर, तु वहाँ जा, देख सब ठीक हो जाएगा, अभी कैसी सला है, क्या समझदारी वली सला है या बेवोकूफी बरी सला है, तो जब आप ऐसी बेवोकूफी बरी सला औ और ओको देने लग जाते हो, और हमारे आसबास में बरे बड़े हैं अचे लोग, तो एक दिन आप खुद भी ऐसे ही हो जाते हो, आपको पता भी नहीं लगता है, एक जूट को बार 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 बोलते रहो, वो कब सच हो जाएगा, आपके लिए आपको पता भी नहीं है, इस सेशन मेरा एक्चुल में होता है, जैसे आज कहीं जो सेशन है, ये होगा करीबन एक घंटे का, अपलोड कितने मिनिट का होता है, हाडली पंदरा मिनिट, भीस मिनिट, क्यों, तोकि बहुत सारे क्वेशन ऐसे होते हैं, जहाँ पर मैं दूर से याज जोड़ देता ह मेरे पास में इस पुर्शन का कोई जवाब नहीं है, ये नहीं कि कोई भी कुछ scholarship हो और मैं बकवस करता Culmer, अगर मेरे पास में जैनूइन उसका कोई आंसर होता है, तो मैं देता हूँ, और अगर नहीं होता है तो नमस्ते कर देता हूँ दूर से.